माता पिता बनने के बाद से ही सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी होती है अपने बच्चों को सही शिक्षा, अच्छे संस्कार और मानवीय मूल्य देना। ऊपर से एकल परिवार में बढ़ रहे बच्चे, मोबाइल और इंटरनेट की अनावश्यक उपलब्धता बच्चों को बिगाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ती है। उन्हें इन सब चीज़ों से बचाया कैसे जाए? ऐसे में आज हम बात करेंगे आर्ट ऑफ़ लिविंग के वरिष्ठ प्रशिक्षक राजेंद्र सिंह गांधी जी से। राजेंद्र सिंह जी 2005 से आर्ट ऑफ़ लिविंग के साथ जुड़े हुए हैं और चिल्ड्रन और टीन्स के बहुत सारे कोर्सेज लेते हैं। उत्कर्ष योग, मेधा योग, डीएसएन, सहज समाधि कोर्स और टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम के भी प्रशिक्षक हैं। राजेंद्र सिंह जी बच्चों से लेकर युवाओं तक बहुत सारे लोगों को जीवन जीने की कला सिखा रहे हैं। राजेंद्र जी, आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद रत्नम जी।
आज हमारे साथ फेसबुक पे भी बहुत सारे दर्शक जुड़ रहे हैं, उनका भी हम बहुत स्वागत करते हैं। Rajendra Singh ji children and teens expert भी हैं। तो शुरुआत करते हैं आर्ट ऑफ़ लिविंग के children and teens programme Utkarsh Yoga और मेधा योग से। Rajendra ji, Utkarsh Yoga, art of living का जो उत्कर्ष योग कार्यक्रम है वो क्या है, उसके बारे में कुछ बताइए।
सो, जैसा उत्कर्ष शब्द का मतलब है जिसे एक्सेलेंस, तो ये आठ से तेरह साल के बच्चों के लिए है और जो भी समस्या आपने भी बताई उन सब का इसमें समाधान है। खेल खेल में, मस्ती में, प्राणायाम से, थोड़ा योग से, थोड़ी सांस की प्रक्रिया से बच्चे सारे जो आप समस्या बोल रहे हैं उनका सॉल्यूशन मिलता है। इसके अलावा उनकी पढ़ाई अच्छी होती है। जो वैल्यू सिस्टम, जो संस्कार आज मिसिंग है वो बच्चों में अपने आप आ जाता है। मुझे लगता है बहुत सुंदर पैकेज है। चार दिनों का साढ़े तीन घंटे खेल खेल में बच्चे अपना जीवन बदल देते हैं।
जैसा कि आपने बताया, उत्कर्ष योग आठ से तेरह साल के बच्चों के लिए है, तो आठ से तेरह साल के बच्चे तो बहुत छोटे होते हैं, उनको किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ता है और आप जब ये कोर्स सिखाते हैं तो उनको सिखाना कैसा रहता है?
हमारे लिए चुनौती नहीं होती, पेरेंट्स की चुनौती होती है जो हम सुलझाते हैं, जिसका हम सॉल्यूशन देते हैं। सो, जब मैं पेरेंट्स से मिलता हूँ तो मुझे बोलते हैं मोबाइल फ़ोन उनके लिए बहुत बड़ी समस्या है, पढ़ते नहीं हैं, खाना पीना गड़बड़ है, खेलते नहीं हैं, संस्कारी नहीं हैं, बात बात पे झगड़ते हैं, लड़ते हैं, कभी कभी बात भी नहीं सुनते। तो ये सब पेरेंट्स की चुनौती है। मुझे लगता है हमारे कोर्स में आके वो चुनौतियाँ सारी समाप्त हो जाती हैं। वो जब जाते हैं तो एक बेहतर इंसान बन के जाते हैं।
चार दिन का का वर्कशॉप है, उत्कर्ष योगा चार दिन का वर्कशॉप है। चार दिन की अवधि थोड़ी लंबी है, तो इस वर्कशॉप में इतना क्या क्या कुछ सिखाया जाता है?
और मेरे लिए तो बड़ा मुश्किल होता है जब वर्कशॉप ख़त्म होती है और पेरेंट्स का फ़ोन आना शुरू होता है, क्या हम ये छः दिन, आठ दिन या दस दिन नहीं कर सकते?
ये सिर्फ चार दिन साढ़े तीन घंटे है और बच्चों को सिर्फ खेल कूद में, मस्ती में, छोटी सी ब्रीदिंग टेक्निक से हम इतना कुछ सिखा देते हैं कि उनमें अभूतपूर्व परिवर्तन आता है।
जी जी।
मतलब इतना ज़बरदस्त 360 डिग्री जिसे कहते हैं ना, टर्न आ जाता है उनके जीवन में। और कभी मुझे किसी पेरेंट्स ने ये नहीं कहा अरे चार दिन, वो तो कहते हैं यार थोड़ा और कर लो आप, थोड़ा और अच्छा रहेगा।
तो अभी हमारे साथ हमारे दर्शक जुड़ रहे हैं। अगर आपका भी कोई प्रश्न है आज से तेरह साल के बच्चों को लेकर, कोई समस्या है या उत्कर्ष योग के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं तो अपने सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम आपका जवाब आप तक पहुंचा देते हैं। आप राजेंद्र जी आगे बढ़ते हैं तो मेधा योगा, मेधा योग भी एक कार्यक्रम है, वर्कशॉप है आर्ट ऑफ लिविंग का, ये क्या है, इसके बारे में कुछ बताइए।
अच्छा, मेधा योग जो हमारा कार्यक्रम है वो टीनेजर्स के लिए है ना, जो टीनेजर्स तेरह से अठारह साल के बीच में। और टीनेज एक बड़ी डिफ़िकल्ट फेज़ होती है,
बिल्कुल बिल्कुल।
शायद माता पिता भी नहीं समझ पाते, कभी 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 शिक्षक भी नहीं समझ पाते। तो उनको समझता कौन है? उनके मित्र, जो खुद खुद कंफ्यूज रहते हैं। तो क्या होता है, कंफ्यूज पर्सन दूसरों को भी और कंफ्यूज कर बैठते हैं और उनको एक गाइडेंस की ज़रूरत है, है ना। अभी उनको रिलेशनशिप इश्यूज़ हैं, एंगर इश्यूज़ हैं, उनके रहन सहन, खान पीन, सब बहुत सारे इश्यूज़ हैं, करियर बनाना है, उनको कोई गाइडेंस चाहिए, है ना। हार्मोनल चेंज हो रहे हैं, उनको पता नहीं क्या सही है क्या गलत है, गलत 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 आदतें आ जाती हैं जीवन में। तो उनके लिए एक प्रकार से ये एक होप है, बहुत बड़ी होप है ना। जैसे टनल के उधर एक रोशनी होती है, ये कोर्स वैसी रोशनी की तरह है बच्चों के लिए। मुझे लगता है मैंने जितने बच्चों को सिखाया है वो उनमें इतना बदलाव आया है, आज वो बेहतर इंसान है। उनके माता पिता आगे कहते हैं ये कैसे बदल गए, मुझे नहीं समझ आता। बहुत खूबसूरत कार्यक्रम है, चार दिन साढ़े तीन घंटा रोज़, और उनका जीवन बदल जाता है।
बढ़िया। क्या कुछ सिखाते हैं, ऐसा क्या सिखाते हैं जो उनके डेली रूटीन से अलग है, जो उनके स्कूल में नहीं सिखाया जाता, क्या अलग है इस वर्कशॉप में?
मुझे लगता है इस कार्यक्रम में हम कुछ सिखाते नहीं, ये सबसे अद्भुत चीज़ है। You know teenagers को आप सिखाने जाओगे तो एक रेजिस्टेंस आ जाता है, हम उनके साथ एक हो जाते हैं। और मैंने पाया जब जब आप उनके स्तर पे आके उनसे आप कुछ बातें करते हो ना, वो ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्ड करते हैं। तो जब हम उनको सुदर्शन क्रिया कराते हैं, प्राणायाम कराते हैं, ध्यान कराते हैं, थोड़ा एक्टिविटीज़ कराते हैं, गेम्स कराते हैं, सडनली जो उनका स्ट्रेस है रिलीज़ होता है, वो इतने फ्रेंडली हो जाते हैं। मतलब मेरे तो हर कोर्स में कुछ बच्चे रोते हुए कहते हैं कोर्स समाप्त नहीं होना चाहिए। तो ऐसा है, मुझे नहीं लगता हम बच्चों, ये टीन्स को स्पेशली कुछ सिखा सकते हैं, उनके साथ एक हो जाना ही ये कोर्स की सबसे खूबसूरत बात है।
तो राजेंद्र जी एक और प्रश्न है कि ज़्यादातर बच्चे न्यूक्लियर फैमिली में बढ़ रहे हैं, मेट्रो सिटीज़ में ज़्यादातर बच्चे या तो अपने मोबाइल में बिजी रहते हैं या इंटरनेट में बिजी रहते हैं या टीवी देखते रहते हैं। ऐसे में बहुत बार देखा गया है कि वो अपनी प्रॉब्लम्स खुद से सॉल्व नहीं कर पाते, कई बार छोटी-छोटी चीज़ों को लेके बहुत एंग्शियस हो जाते हैं। ये भी आंकड़े बताते हैं कि कुछ परसेंट ऑफ डिप्रेशन टीनेजर्स में भी देखा जा रहा है। उत्कर्ष योग और मेधा योग, ये जो वर्कशॉप है, ये क्या कुछ हेल्प करती हैं इन सब चीज़ों को डील करने में?
मुझे लगता है ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। बच्चों के एंग्जाइटी इश्यूज़ या और भी जो भी इश्यूज़ हैं उनके कंसंट्रेशन के, कॉन्फिडेंस इश्यूज, सबको डील करती है। अब देखो, सच आपने जैसे बोला माता पिता का समय नहीं है और स्कूल शिक्षकों के पास पढ़ाई कंप्लीट कर, सिलेबस कंप्लीट करने के अलावा इतना समय नहीं बचता कि वो बच्चों के वैल्यू सिस्टम पे, संस्कार पे काम कर पाए। तो बच्चे कंफ्यूज तो होते हैं, फिर उनका अकेलेपन में एक मोबाइल फ़ोन जो उनका साथी है, क्योंकि खेलने नहीं जा रहे, तो उनकी एनर्जी चैनलाइज नहीं है। और बहुत सारी चीज़ें हैं आज इंटरनेट पे जो बच्चे देख रहे हैं, है ना। टीवी पे शायद सेंसर हो, इंटरनेट पे तो अभी कोई सेंसर नहीं है अपने देश में, तो बच्चों को गलत लत भी पड़ रही है। तो ये कोर्स उनको एक बहुत सही दिशा देता है, है ना। ये जो वो ब्रीदिंग टेक्निक, सुदर्शन क्रिया करते हैं, प्राणायाम प्राणायाम करते हैं, तो बहुत बड़ा बदलाव आता है, मतलब जैसे खिल जाते हैं बच्चे।
इसी से जुड़ा हुआ एक और प्रश्न है, टीनेज बहुत बहुत सेंसिटिव एज, एज होती है। ज़्यादातर बच्चे, ऐसा हमारे बड़े कहते थे कि ये बनने और बिगड़ने की उम्र है, बच्चे इसी उम्र में ज़्यादातर नशे की लत की ओर बढ़ते हैं या फिर गलत निर्णय भी ले लेते हैं और बाद में माँ बाप को पता भी नहीं होता इसके बारे में। माता पिता को आप क्या सलाह देना चाहेंगे कि कैसे, अगर टीनेज में है उनके बच्चे तो उनको क्या कुछ स्टेप लेना चाहिए अपने बच्चों के लिए?
तो माता पिता के लिए मेरी एक सलाह होगी, ये जो टीनेजर होते हैं ना, जंगली घोड़े होते हैं, आपको उनकी लगाम कितनी खींचनी है और कितनी छोड़नी है ये आपको पता होना चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा खींच दोगे तो आप घोड़े से पक्का गिरोगे, बहुत ढीला छोड़ दोगे तब भी गिरोगे। उनको समझने की ज़रूरत है, वो बहुत टर्मोइल से गुजर रहे हैं, बहुत परेशानी से गुजर रहे हैं, जहाँ उनको लगता है उन्हें कोई नहीं समझता और उनकी अपनी पढ़ाई को लेके समस्या है, अपने दोस्तों के इश्यूज़ हैं, तो उनको समझना पड़ेगा, उनके साथ थोड़ा समय बिताएं, है ना। ये बहुत बड़ा फैक्टर है जो मिसिंग है, माता पिता बच्चों के साथ समय नहीं बिता रहे। पुराने ज़माने में क्या होता था, एक जॉइंट फैमिली होती थी जहाँ सब कोई कोई ना कोई बच्चों के साथ रहता था, तो उनको संस्कार चले जाते थे। आज टीवी और इंटरनेट संस्कार नहीं दे सकते, उसे तो माता पिता को ही देना पड़ेगा। मैं तो कहूँगा स्कूल भी अब संस्कार नहीं दे सकते, ये जिम्मेदारी माता पिता की है। तो संस्कार सिर्फ दो बार बोलने से कि तुमने पढ़ाई की, तुमने ट्यूशन गए, तुमने ये होमवर्क क्यों नहीं किया, तुम्हारे नंबर क्यों नहीं आए, और मुझसे तुमसे तुम मुझे तुमसे इतनी आशा है, तुम्हें इंजीनियर बनना है, ऐसे नहीं जाएंगे। ये संस्कार बैठ के अपने आप को भी शांत करके और उनसे शांत मन से बैठने से ही मिलेगा।
टीन एज बेसिकली करियर की एज होती है। ज़्यादातर बच्चे अपना करियर डिसाइड करते हैं, साइंस लेना है या आर्ट्स लेना है, कॉमर्स में जाना है, क्या करना है। पीयर प्रेशर सबसे ज़्यादा होता है। बहुत सारी जगहों पे ऐसा देखा गया कि वो सुसाइडल टेंडेंसीज डेवलप हो जाती हैं, जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल आप सही कह रहे हो। You know उनके लिए ऐसा क्रिएट कर दिया गया है कि ये जीवन का एग्ज़ाम है, ये सिर्फ एक और एग्ज़ाम नहीं है। उनको इस दौड़ में हमने डाल दिया है। तो माता पिता को उनको बोलना चाहिए तुम अपना सौ प्रतिशत दो, देखो क्या होता है। अगर हम उनको बोलेंगे तुम्हें ये करना है करना है, वो प्रेशर बहुत ज़्यादा है। आज एग्ज़ाम एंग्जाइटी इशू हर तीसरा बच्चा इससे पीड़ित है और कहते हैं भारत में हर दूसरा बच्चा कभी ना कभी सुसाइड के बारे में सोचता है। तो ये बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। तो माता पिता को दो बात का ध्यान रखना है। पहला क्या, उनको बताना चाहिए तुम्हें जो सबसे अच्छा लगता है वो करो जीवन में, जिसमें तुम्हें मज़ा आए। और दूसरा कि तुम अपना सौ प्रतिशत दो, बाकी तुम मुझे उसकी कोई चिंता नहीं। इतना आश्वासन बच्चों का जीवन बदल देगा।
राजेंद्र जी, माता-पिता की एक चिंता ये भी रहती है कि चार दिन की वर्कशॉप में जो बच्चे करते हैं उसके बाद उनकी एनर्जी बहुत हाई रहती है, बहुत अच्छा फील करते हैं, बहुत अच्छा परफॉर्म भी करते हैं कुछ दिनों तक। पर ये जो उनके वर्कशॉप में सीखते हैं वो बच्चे, घर जाने के बाद भी वो कंटिन्यू करें, रेगुलरली करते रहें, उसका अनुपालन करें, इसके लिए क्या कुछ तरीका है?
बहुत सिंपल तरीका है। हमारे हर संडे फॉलोअप होते हैं और हर एक बच्चा जिसने ये कोर्स करा है उसको मैसेज आता है कि आप फॉलोअप में आओ। बस मैं पेरेंट्स से इतनी गुजारिश करूँगा कि वो थोड़ा भेजने की ज़िम्मेदारी लें। अगर उनको और कोई बात आ रही है, तकलीफ़ आ रही है, तो हमसे ज़रूर कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा हम हमारे पास अपना ऐप है जिससे वो अभ्यास कर सकते हैं, तो कनेक्शन हमेशा बना रहता है। और जब भी नया कोर्स होता है हम पुराने बच्चों को भी मैसेज देते हैं कि आप फिर आके करो, फिर से जुड़ो। बहुत सारे बच्चे शायद पहली बार ना उतना सीख पाए, वो बार बार आके भी कर बैठते हैं।
आप बच्चों से लेकर युवाओं तक को जीवन जीने की कला सिखा रहे हैं। मैं समझती हूँ हर उम्र के लोगों को अलग-अलग तरह से सिखाना पड़ता होगा। बच्चों का जो कोर्स है, जब आप ये सिखाते हैं, कोई एक विशेष अनुभव जो आप आज फेसबुक पर हमारे दर्शकों के साथ साझा करना चाहेंगे?
अच्छा, मैं आपको कल का ही एक अनुभव बताता हूँ, बड़ा कमाल का अनुभव था।
जी।
तो मैंने पिछले सप्ताह ही एक उत्कर्ष योग ख़त्म किया, आठ से तेरह साल के बच्चों का कोर्स।
जी।
तो एक पेरेंट का फ़ोन आया और मुझे कह रहे थे आपने मेरे बच्चे के साथ क्या किया? मैंने बोला क्या किया? बोला आपने उसे बदल दिया। मैंने बोला क्या बदल दिया? उन्होंने कहा जब भी घर में वो बैठ के या अपने भाई बहनों से या पड़ोस में कभी बच्चों के साथ खेलता था, वो हमेशा रोता था कि मैं कभी हार नहीं सकता, और वो लड़के वापस आता था, कभी उस खेल को एंजॉय नहीं करता था। बोले इतना अच्छा चेंज है, वो अब इतना मस्ती करता है और सारे बच्चे भी पूछ रहे हैं क्या करना है, और मुझे कह रहे थे क्या आप इन सारे नए बच्चों के लिए भी ये कोर्स करा सकते हैं क्या?
वाह वाह! <laughs> इसके लिए तो मैं बधाई दूंगी आपको और आपकी पूरी टीम को।
जब ऐसी वर्कशॉप्स होती हैं तो ज़्यादातर माता-पिता चाहते हैं कि अब उनके बच्चे आएँ यहाँ पर करें। बहुत सारे बच्चे बड़े ज़िद्दी होते हैं और उनको कुछ खास दिलचस्पी नहीं होती है। ऐसे बच्चों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे सो that वो भी इंटरेस्टेड हों, वो भी आएँ इस इस तरह के वर्कशॉप?
जब मैं स्कूल्स में जाता हूँ, मेरे हमें तो मतलब मुझे लगता है प्रिंसिपल कहता है हमारा हॉल छोटा पड़ गया, इतने सारे बच्चे इंटरेस्ट हो गए। हाँ, पर घर में ये हो सकता है, पता है क्यों? माता पिता जब बहुत ज़्यादा बच्चों को पुश करते हैं ना, उनमें एक रेजिस्टेंस आ जाता है। उनको संभालने के लिए ना एक स्किल की ज़रूरत है। पता है सबसे अच्छा क्या? अगर आप उनके दोस्तों को रजिस्टर कर लेते हो, मना लेते हो, तो ये अपने आप आ जाते हैं। या दोस्तों की माता पिता जब इनको बोलते हैं तो वो आ जाते हैं। मैं फिर भी रिक्वेस्ट करूँगा बच्चों को पुश बहुत ज़्यादा ना करें, है ना। अच्छी चीज़ों के लिए भी बहुत ज़्यादा पुश करते हो ना, स्पेशली टीनेजर्स, उनमें रेजिस्टेंस आ जाता है। और आप प्यार से बोलोगे तो बिल्कुल सुनते हैं।
तो ऐसे माता-पिता जो चाहते हैं कि उनके बच्चे कोर्स करें पर वो मान नहीं रहे हैं, तो राजेंद्र जी का सुझाव है कि उनके फ्रेंड्स को भी रजिस्टर कीजिए। टीनेजर्स के साथ जब आप कोर्सेज करते हैं, कोर्सेज लेते हैं, तो एज अ टीचर आपका कैसा एक्सपीरियंस है उन बच्चों के साथ?
मेरे हिसाब से वो दुनिया का सबसे खूबसूरत एक्सपीरियंस होता है। उनसे ज़्यादा प्यार करने वाले आपको कोई मिल नहीं सकते, बस उनको समझने की ज़रूरत है। आ, कुछ दिन पहले एक पेरेंट ने मुझे फ़ोन किया और वो कोर्स के दूसरे दिन उन्होंने फ़ोन किया कि उनके बच्चे और उनका संबंध अच्छा नहीं चल रहा था, उनका बच्चा उनसे बात नहीं कर रहा था और उनकी माता जी ने इसे कोर्स में भेजा था और दूसरे दिन जाके इसने उन्हें सॉरी बोला और पैर छुआ और गले लगाया। बहुत कमाल का अनुभव था। ऐसे कितने अनुभव होते हैं, है ना। बस बच्चों को थोड़ा प्यार दो, उनको थोड़ा डी स्ट्रेस करो, थोड़ा समझो और ये कोर्स में बड़े आराम से हो जाता है।
अभी आपने जैसा कहा कि रिलेशनशिप इम्प्रूव हो रही है पेरेंट्स की बच्चों के साथ, तो ये जो मेधा योग और उत्कर्ष योग का जो वर्कशॉप है, इसका मतलब ये केवल प्राणायाम और योग की तकनीक सिखाने के लिए कोई वर्कशॉप नहीं है। इट इज़ लाइक ये पूरी पर्सनालिटी इम्प्रूवमेंट के लिए है, पर्सनालिटी ग्रूमिंग के लिए है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। योग जीवन के लिए है, योग सिर्फ शरीर और मन के लिए नहीं, पूरे जीवन के लिए। और इस ये मेधा योगा उत्कर्ष करने से बच्चों में स्किल्स डेवलप होते हैं, उनमें एबिलिटीज़ आती है, रिलेशनशिप बेहतर होते हैं। सिर्फ ये शरीर या कंसंट्रेशन के लिए नहीं है, ये उससे बढ़कर है। मुझे लगता है ये कंप्लीट पैकेज है जो बच्चों के लिए है ना। जैसे मोबाइल फ़ोन आप यूज़ करते हैं तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट आते हैं, अगर आप अपडेट ना करो तो क्या होता है, वो एप्लीकेशंस काम नहीं करते। तो मुझे लगता है ये आजकल के माता-पिता के लिए सॉफ्टवेयर अपडेट है ताकि उनके एप्लीकेशन अच्छे से स्मूथ रन करें।
राजेंद्र जी, एक फेसबुक से हमारे पास अभी एक प्रश्न आया है। इनका बच्चा अभी बोर्ड एग्जाम में अपीयर होने वाला है और इनको बहुत स्ट्रेस हो रहा है कि इनका बच्चा बोर्ड एग्जाम का बहुत स्ट्रेस ले रहा है। उस बच्चे के लिए और उसके पेरेंट्स के लिए क्या सुझाव देना चाहेंगे? इसी से जुड़ा हुआ एक और सवाल अभी पूछ लेती हूँ। उत्कर्ष योगा और मेधा योगा, ये जो वर्कशॉप है, ये कैसे हेल्प करता है इस तरह के प्रेशर को डील करने में?
उत्कर्ष योगा और मेधा योगा में हम बच्चों को प्राणायाम, सुदर्शन क्रिया, चिल्ड्रंस क्रिया जब सिखाते हैं, बड़े रिलैक्स हो जाते हैं, बड़े मस्त हो जाते हैं। तो बच्चों के लिए जैसे अभी विंटर्स आ रहे हैं और उनके बोर्ड एग्ज़ाम मार्च में होंगे, मुझे लगता है उन्हें तुरंत इस विंटर्स में जो भी नियरेस्ट सेंटर है इंडिया में जाके, हमारी website art of living dot O R G पे जाके जो नियरेस्ट सेंटर है पता करें और अपने आप को एनरोल करें। मुझे लगता है पेरेंट्स भी बहुत स्ट्रेस लेते हैं, जैसे आपने कहा, उनको भी डी स्ट्रेस होने की ज़रूरत है, क्योंकि ये म्यूचुअल है, बच्चे स्ट्रेस पे, पेरेंट्स स्ट्रेस हो गए, पेरेंट्स स्ट्रेस पे, बच्चा भी स्ट्रेस में आ गया, तो दोनों को जाके कोर्स करना चाहिए। पेरेंट्स को जाके हैप्पीनेस वर्कशॉप में एनरोल करना चाहिए और बच्चों को जाके मेधा योगा या उत्कर्ष योगा में एनरोल करना चाहिए।
हमारे पास बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं कि एक तो बच्चों के एग्जाम्स हैं, तो वो अलग से इस वर्कशॉप के लिए कैसे टाइम निकालें?
मुझे लगता है टाइम निकालेंगे तो मोर एफिशिएंट हो जाएँगे, ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएँगे। मुझे इधर लग रहा है लोग शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम देख रहे हैं, लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन नहीं देख रहे। जब बच्चे कोर्स में आते हैं इतने एफिशिएंट हो जाते हैं, जो पढ़ने के लिए उन्हें दो घंटे लगते हैं वो आधे घंटे में पढ़ लेते हैं और उनके पास एक्चुअली और टाइम बचता है। तो मुझे लगता है सबको कोर्स में आना चाहिए।
एक मदर हैं, वो उनका क्वेश्चन है कि चार दिन की वर्कशॉप में तीन घंटे ठीक है वो निकाल सकते हैं, कर सकते हैं, पर हर दिन अगर उनको आधे घंटे निकालना है तो वो बोल रहे हैं ट्यूशन है, क्लासेस है, स्कूल है, ऐसे में अलग से इसके लिए आधा घंटा निकालना उनको मुश्किल लग रहा है।
हाँ, आधा घंटा नहीं निकालना, बीस मिनट निकालना है। जैसे हम रोज़ ब्रश करते हैं, डेंटल हाइजीन है, ये मेंटल हाइजीन है। बच्चों को रोज़ 20 मिनट जब करेंगे बहुत ही एफिशिएंट हो जाएँगे, उनका कंसंट्रेशन बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, एफिशिएंसी बढ़ेगी, तो उनके पास ज़्यादा वक्त होगा।
एक और चीज़ जो आजकल सुनने में आ रही है, ज़्यादा देखने में आ रही है, ये जो टीनेजर्स हैं उनका पूरा इंक्लिनेशन कई बार नशे की लत, गलत संगत में पड़ के पड़ जाते हैं, ड्रग्स में जा रहे हैं, इस पर आप क्या क्या बोलना चाहेंगे?
रत्नम, आप कभी कहीं रास्ता भटके हो क्या?
कई बार,
किसी ने फिर आपको सही रास्ता दिखाया है?
हमेशा।
बस इस कोर्स में यही होता है, है ना? ऐसा नहीं कि जिससे जो रास्ता भटक गया वो सही रास्ते पे नहीं आ सकता, और इस कोर्स करने के बाद वो अपने आप रास्ते पे आ जाते हैं।
टीनेजर्स में एक और एक और सवाल है टीनेजर्स से ही जुड़ा हुआ, पूछ रहे हैं, एक पेरेंट हैं, वो पूछ रहे हैं राइट डिसीजन, ये जो एज है इसमें बहुत कंफ्यूजन रहता है कि क्या करियर उनके लिए सही रहेगा और बहुत सारी चॉइसेस में वो बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, उनको आप क्या सुझाव देना चाहेंगे सो that उनका जो निर्णय लेने की जो क्षमता है वो कैसे इम्प्रूव हो, वो कैसे अच्छी हो सकती है?
तो आज बच्चों के इंफॉर्मेशन बहुत है और मन शांत नहीं है। तो जैसे ही मन शांत होता है वो इन्फॉर्मेशन को फ़िल्टर कर सकते हैं। आज लोग इंस्टाग्राम पे फ़िल्टर लगाते हैं ना सही पिक्चर्स को अच्छा करने के लिए, तो ऐसा एक बुद्धि पे फ़िल्टर आ जाता है कि क्या सही करना है, क्या गल, क्या गलत है, क्या सही है, उसमें वो डिफ्रेंशिएट करना शुरू कर पाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। लगभग लगभग पूरे देश में सर्दी की छुट्टियां चल रही हैं और इससे अच्छा और सुनहरा मौका कहाँ मिलेगा अपने बच्चों को उत्कर्ष योग और मेधा योग का उपहार देने के लिए। हम आपको बताते चलें, 15 दिसंबर से लेकर 31 जनवरी तक पूरे देश में सब जगह उत्कर्ष योग और मेधा योग के कोर्सेज चल रहे हैं। आप अपने बच्चों को रजिस्टर कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए विजिट करें art of living dot O R G slash C T.